Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और फाइनली वो वीडियो जिसका आप लोग इतने दिन से इंतज़ार कर रहे थे वो वीडियो मैं लेके आ गया हूँ। आज का वीडियो है, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि calendar spread को आप किस तरह से एडजस्ट कर सकते हो और कैसे आप इसको एक रिस्क फ्री ट्रेड बना सकते हो। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, रिस्क फ्री वर्ड मैंने यूज़ किया है। रिस्क फ्री आप इसको बना सकते हो। जो तरीका जो तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप उन वेज को फॉलो करते हो तो ऑलमोस्ट ऑलवेज आप अपने calendar spread को एक रिस्क फ्री ट्रेड बना सकते हो। देखिए, छोटा मोटा लॉस है उसकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ। मैंने रिसेंटली एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने आपको बोला था कि देखिए, मार्केट में अगर आप ट्रेड करते हो तो एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर होने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको लॉस लेना आना चाहिए। तो लॉस है वो पार्ट ऑफ जॉब है, लेकिन जो तरीके मैं आपको बता रहा हूँ, जब मैं रिस्क फ्री बोल रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि इसमें कभी आपको लॉस होगा नहीं या मुझे कभी इसमें लॉस नहीं होता, लेकिन वो लॉस अब बड़ा छोटा होगा, जो आपका रिस्क रिवॉर्ड है वो बहुत अच्छा यहाँ पे होने वाला है। और एक 100, 200, 300, 400 एक लोट पे आप इतने छोटे लॉस के साथ भी निकल सकते हो। कैसे, आज के इस वीडियो में वो तरीका मैं आपको बताऊंगा। तो आज का वीडियो है, इसको आप स्किप मत कीजिएगा, पूरा वीडियो आप देखिए। अगर कोई आपकी क्वेरी होती है, कोई सवाल होता है, कोई कन्फ्यूजन होता है तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ लीजिए, उसका मैं जवाब दूंगा। बाकी चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर लेकर चलता हूँ बिना टाइम वेस्ट किए और देखते हैं कि कैसे आपको एक calendar spread को एडजस्ट करना है। तो देखिए, ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूँ। यहाँ पर मैंने स्ट्रेटजी बिल्डर को खोल लिया है। तो इसमें आपको करना क्या, जो मैंने पिछला वीडियो डाला था उसमें सेटअप मैंने आपको बता दिया था। ऑब्वियसली आपको पता ही होगा कि calendar spread को किस तरह से ट्रेड करते हैं। तो जो कॉम्बिनेशन मैं रेकमेंड करता हूँ वो है वीकली और मंथली का, कि वीकली का ऑप्शन है वो आप सेल कीजिए, मंथली का ऑप्शन है वो आप बाई कीजिए। और उसका लॉजिक ये है कि मंथली का जो ऑप्शन बाई हम कर रहे हैं वहाँ पे थीटा डी के वो स्लो होगा, और वीकली का ऑप्शन जो मैं सेल कर रहा हूँ जहाँ थीटा मेरे फेवर में वर्क करेगा वो बड़ा फास्ट होगा। तो बेसिकली ये जो डिफरेंस है इसी को हम प्ले करते हैं calendar spread के थ्रू। अगर मार्केट फिर ऊपर या नीचे डायरेक्शनल मूव किसी तरफ देता है वहाँ पर एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ती है, जो मैं आज आपको बताऊंगा। तो देखिए, जो करंट वीक है वो अब 25 जुलाई का है, जो जुलाई की एक्सपायरी है वही अब करंट वीक है, और जो मंथली एक्सपायरी है वो अब होगी 29 अगस्त को। तो जो मंथली एक्सपायरी है वो मैं खोल लेता हूँ उसकी ऑप्शन चेन। तो मार्केट कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, 24,500 पे मार्केट ट्रेड कर रहा है, जो कि एट द मनी का लेवल है। तो चलिए इसी का एग्जांपल लेके मैं आपको दिखाता हूँ। ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड है, यहाँ का जो कॉल ऑप्शन है ये फाइव थर्टी सिक्स रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है, इसका एक लोट में बाई कर लूँगा। और अगर आपके दिमाग में ये कन्फ्यूजन आ रहा है कि मैंने कॉल ऑप्शन ही क्यों लिया, तो देखिए पिछला वीडियो मैंने डाला था, उसमें मैंने ये ये वीडियो लाने से पहले वो वीडियो मैं इसीलिए लेके आया था ताकि आप लोगों का वो कन्फ्यूजन दूर हो जाए। कई सवाल मुझसे पूछे गए थे कि पुट कैलेंडर और कॉल कैलेंडर में आपने कॉल कैलेंडर क्यों ट्रेड किया, तो उसमें मैंने बताया कि क्यों मैं कॉल कैलेंडर को ट्रेड कर रहा हूँ, उसमें क्या एज मिलती है। तो यहाँ पर मैंने एक कॉल ऑप्शन को बाई कर लिया है।
और इसके लिए मैंने मार्केट को फाइव थर्टी सिक्स रुपीज़ पे कर दिए हैं। अब मैं क्या करूँगा, देखिए ऑप्शन बाई जब भी आप करते हो तो आपकी अप्रोच ये होनी चाहिए कि मार्केट को आप कम से कम पैसा दो, मार्केट से पैसा लेने की सोचिए, मार्केट को पैसा देने की मत सोचिए। इस केस में मैंने फाइव थर्टी सिक्स रुपीज़ यहाँ पे पे कर दिया। calendar spread है वो एक नेट डेबिट ट्रेड होता है जहाँ पर हम मार्केट को कुछ पे करते हैं। तो फाइव थर्टी सिक्स रुपीज़ मैंने पे कर दिया है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं जो वीकली एक्सपायरी है उसके ऑप्शन चेन ओपन कर लेता हूँ और twenty five thousand five hundred जहाँ का ऑप्शन मैंने बाई किया है, सेम ऑप्शन को मैं सेल कर दूंगा और ये ट्रेड कर रहा है टू फोर्टी सिक्स रुपीज़ पे, इसका एक लोट मैं सेल कर दूंगा। तो अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट देखिए कितना एस्थेटिक ये बन रहा है। क्यों? क्योंकि अभी एक इवेंट सामने खड़ा है बजट, उस वजह से वॉलेटिलिटी है वो थोड़ी सी ऊपर जा रखी है, इस वजह से प्रीमियम्स है वो हमें अच्छे मिले हैं। अगर वॉलेटिलिटी कम होती तो ये जो हमने 536 पे किया है ये कम देना होता, लेकिन हमें मिलता भी कम, इतना प्रीमियम नहीं होता। तो अभी के लिए आप देखिए 536 मैंने मार्केट को दिए हैं, 246 मैंने मार्केट से वापस ले लिए हैं। ये मेरा calendar spread है। बाकी मैं आप लोगों को रेकमेंड करता हूं कि ये मैंने आपको एट द मनी का एग्जांपल लेके दिखा दिया है। आ, अगर आ, मैं आप लोगों को हालांकि ये बोलूँगा कि आप थोड़ा सा बुलिश रखिए कि मार्केट ऊपर जाए तो आपको प्रॉफिट हो, मार्केट नीचे जाए तो वहाँ पर आप इजीली उसको एडजस्ट कर ही लोगे, तो वो आप सेटअप रख सकते हो। बाकी आइडियल जो सेटअप होता है वो ये होता है जो मैंने आपको अभी दिखाया है। तो अगर मार्केट में आप लोगों का जो सवाल था एक बड़ा गैप डाउन हो जाता है तो मैं क्या करूँगा, किस तरह से इस calendar spread को मैं मैनेज करूँगा, तो चलिए वो मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर मार्केट ऊपर चला जाता है तो आपको क्या करना है। तो देखिए ऊपर अगर मार्केट जाता है तो मुझे डरने की ज़रूरत नहीं है, वो मेरे फेवर में जा रहा है। कैसे आपको करना क्या है, अगर मार्केट ऊपर जाता है तो सिंपली आपने जो वीकली ऑप्शन सेल कर रखा है इसको उठा के आप ऊपर ले आइए और ऊपर की तरफ आपको प्रॉफिट ही होता जाएगा। बाकी मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से। नीचे का जो एडजस्टमेंट है वो मैं आपको बताऊंगा, अभी मैं आपको ऊपर का बता रहा हूँ। तो ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड का कॉल ऑप्शन है, ये मैंने सेल कर रखा है वीकली एक्सपायरी में, ठीक है। अगर मार्केट ऊपर जाना स्टार्ट कर देता है तो ये आपको ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देना है। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड है, मान लीजिए ये मैं ट्वेंटी फोर सेवन हंड्रेड कर देता तो आप देखिए अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपका जो ब्रेक इवन है वो और ज़्यादा ऊपर चला गया। पहले कितना था आपका ब्रेक इवन, पच्चीस हज़ार। अगर मार्केट पच्चीस हज़ार के ऊपर जाता तो आपको लॉस आना वहाँ पे स्टार्ट हो जाता। यहाँ पर आपको लॉस पच्चीस हज़ार पाँच सौ पे हो रहा है, तो दो सौ पॉइंट मैंने ऊपर शिफ्ट किया है और ऊपर की तरफ आपका जो प्रॉफिटेबल रेंज है वो और ज़्यादा वाइड हो गई है, आपका ब्रेक इवन है वो और ज़्यादा दूर चला गया है। और अगर मार्केट यहाँ पे चला जाता है तो भी आपका लॉस है वो कोई बहुत ज़्यादा बड़ा लॉस नहीं है। हालांकि ऊपर की तरफ तो आपको डरने की ज़रूरत है ही नहीं, क्यों? क्योंकि अगर मार्केट जैसे जैसे ऊपर जाएगा मैं इसको और ऊपर शिफ्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो ऊपर की तरफ से आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं वापस इसको सेम अपना जो है वही कर देता हूँ, ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड। ये मैंने जस्ट आपको समझाने के लिए दिखाया है।
कि ऊपर की तरफ आपको किस तरह से करना है। तो ये मेरा आइडियली जो calendar spread है वो ये है। अब बात कर लेते हैं कि मार्केट अगर नीचे जाता है तो मैं क्या करूँगा। तो देखिए मार्केट अगर नीचे जाता है तो कई तरह के एडजस्टमेंट है जो आप यहाँ पे कर सकते हो। अ, बाकी एक दो मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आपको करना है, जो आप इजीली जो सिंपल है नेचर में वो मैं आपको समझा देता हूँ। बाकी ऐसा नहीं है कि जो मैं बता रहा हूँ सिर्फ वही एडजस्टमेंट है, कई तरह के अलग-अलग एडजस्टमेंट होते हैं जो अलग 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 सिनेरियोज में आप यूज़ कर सकते हो। तो देखिए करना क्या आपको, सबसे जो सिंपल और इफेक्टिव तरीका है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे मैंने कॉल कैलेंडर को ट्रेड किया है। अब अगर मार्केट नीचे जाता है, मार्केट में एक बड़ा गैप डाउन होता है, तो आप सिंपली इस calendar spread को एक डबल calendar spread में कन्वर्ट कर सकते हो। और जैसे आप इसको डबल कैलेंडर में कन्वर्ट करोगे, नीचे की तरफ आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो काफ़ी वाइड हो जाएगी। जैसे आप ये मानिए मार्केट यहाँ से और नीचे गिर जाता है, मार्केट में 300, 400, 500 पॉइंट का एक गैप डाउन हो जाता है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, आप सिंपली कॉल कैलेंडर तो आपके पास है और अगर नीचे गिर रहा है तो एक पुट कैलेंडर और लगा दीजिए। उससे क्या होगा, एक कॉल कैलेंडर एक पुट कैलेंडर, इस वजह से मिलके वो क्या हो जाएगा, एक डबल calendar spread बन जाएगा। तो एक तो एडजस्टमेंट ये है, पहले ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है वो मैंने बाई किया है, तो इससे नीचे मैं आता हूँ, जो मंथली एक्सपायरी है उस, उसको आप ओपन कर लीजिए। यहाँ का ऑप्शन मैंने बाई कर रखा है, तो आप नीचे आइए और लेट से आप ट्वेंटी फोर टू हंड्रेड है, इसका एक ऑप्शन बाई कर लेते हो। पुट ऑप्शन मैंने बाई कर लिया है ट्वेंटी फोर टू हंड्रेड का, ठीक है। और अब आप वीकली एक्सपायरी को ओपन कीजिए और ट्वेंटी फोर टू हंड्रेड का ही ऑप्शन आप बाई कर लीजिए, सॉरी सेल कर दीजिए। बाई मैंने कर लिया है, यहाँ पर एक लोट में सेल कर दूंगा। तो ये मैंने पुट कैलेंडर लगा दिया है। अब आप देखिए ये नीचे की तरफ आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो अब जो ब्रेक इवन है वो नीचे की तरफ खिसक गया है कि मार्केट अगर अब अगर नीचे जाता है तो उस केस में क्या था, कैलेंडर में थोड़ा सा मार्केट नीचे आता तो आपको लॉस होना स्टार्ट हो जाता। लेकिन इस तरह का अगर कभी हो जाता है कि मार्केट बड़ा तेज़ी से गिरे तो उस केस में आपको सिंपली अपने कैलेंडर को एक डबल calendar spread में में कन्वर्ट कर देना है। बस उसी से आपका जो ब्रेक इवन है वो नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। एक तो ये तरीका जो आप कर सकते हो, काफ़ी इफेक्टिव तरीका ये है। नीचे की तरफ अब आपका ब्रेक इवन है वो तेईस आठ सौ इक्यासी का है। बाकी ब्रेक इवन्स का देखिए होता ऐसे है कि ये वोलेटिलिटी स्प्रेड है, मार्केट में जैसे जैसे वोलेटिलिटी ऊपर या नीचे जाएगी उसके हिसाब से आपका मैक्सिमम प्रॉफिट, मैक्सिमम लॉस और आपके ब्रेक इवन है वो शिफ्ट होते रहेंगे। तो ये देख के आप डिसीव मत होइए क्योंकि सॉफ्टवेयर है वो इसको चेंज करता रहेगा। तो सिंपली आप लॉजिक को समझिए कि लॉजिक क्या है, ठीक है। और एक चीज़ का और आप ध्यान रखिए, यहाँ पर जब मैं आपको बता रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे मार्केट वहीं पे खड़ा है। मैंने क्या बोला, जब मार्केट नीचे गिरेगा उस टाइम पे ये एडजस्टमेंट करना है। तो जब मार्केट नीचे गिरेगा तो आपको थोड़े और बेटर प्रीमियम मिलेंगे।
ठीक है, तो ये आपको सिंपली करना है। पहला एडजस्टमेंट है गिरने का। ऊपर का मैंने आपको बता दिया, ऊपर की तरफ आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। जो वीकली ऑप्शन है उसको बेसिक सिंपली आप ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दीजिए और आपकी रेंज है वो एक्सटेंड होती जाएगी। वैसे भी अगर आप बुलिश ट्रेड लेते हो ये तो आपको ऊपर की तरफ से डरने की ज़रूरत नहीं है। स्टिल मैंने आपको बता दिया है, अगर आपको ऊपर की तरफ लॉस होता है तो आपको क्या करना है। नीचे की तरफ अगर मार्केट जाता है तो सबसे पहला एडजस्टमेंट आपका होगा कि आप अपने calendar spread को एक डबल calendar spread में कन्वर्ट कर दीजिए। ये आपका पहला एडजस्टमेंट होगा। अब इसके अलावा और आप किस तरह के एडजस्टमेंट कर सकते हो, हालांकि वीडियो लंबा हो जाएगा लेकिन वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो ये जो पुट वाला पोर्शन है इसको मैं हटा देता हूँ। तो देखिए अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली ये आपका ट्रेड है, अगर मार्केट नीचे जाता है, अब नीचे कितना जाए तो आपको एडजस्ट करना है। तो देखिए जो वन परसेंट है, क्योंकि निफ्टी मान लीजिए कल, अब अब हम बात करने लग गए कि 200-300 पॉइंट मार्केट गिर जाए, तो होता क्या था, जब निफ्टी 10, 12, 13 हज़ार पे ट्रेड कर रहा था उस टाइम पे 200-250 पॉइंट थे, वो बहुत बड़ी एक मूवमेंट मानी जाती थी कि आज निफ्टी 200 पॉइंट ऊपर गया, 200 पॉइंट नीचे गया, ये बहुत बड़ी बात हुआ करती थी आज से दो साल पहले की बात मैं करूँ तो। लेकिन अब आप देखिए, अब अगर मार्केट 200 पॉइंट जाता है, निफ्टी अगर 200 पॉइंट मूव करता है तो वो उसका एक परसेंट भी नहीं है। ठीक है, निफ्टी अभी ट्रेड कर रहा है 24,500 पे, तो आप ये मानिए ऑलमोस्ट 250 पॉइंट अगर निफ्टी मूव करता है तो वो निफ्टी की सिर्फ एक परसेंट मूवमेंट है। तो एक परसेंट आप पकड़ के चलिए, क्योंकि उतना तो निफ्टी मूव कर ही सकता है। तो अगर निफ्टी एक परसेंट मूव करता है, दो सौ ढाई सौ पॉइंट निफ्टी अगर नीचे गिरता है तो आप एडजस्टमेंट करोगे, उससे पहले आपको कोई भी एडजस्टमेंट नहीं करना है। एक एडजस्टमेंट तो मैंने आपको बता दिया, वो आपको तब करना जब मार्केट 500 पॉइंट या इस तरह से गिर जाए। बाकी अगर मार्केट एक परसेंट या उससे ज़्यादा गिरता है तो आपको क्या करना है, ये दूसरा एडजस्टमेंट है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर मार्केट नीचे जाता है तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देखिए, मैं ऊपर की तरफ चलता हूँ, ये देखिए 28 डेल्टा है ट्वेंटी फाइव थ्री हंड्रेड का, ये ट्रेड कर रहा है वन नाइन्टी रुपीज़ पे। तो चलिए इसका एक लोट में सेल कर देता हूँ। तो अब आप देखिए ये आपका पे ऑफ चार्ट बनता है। अगर मार्केट गिर जाता है इस तरह से तो उसमें आपको क्या करना है, अब अगर मार्केट नीचे जाता है तो आपको जो जो लॉस है वो देखिए, पहली बात तो आपका ब्रेक इवन आप देखिए नीचे की तरफ कहाँ चला गया है, तेईस हज़ार पाँच सौ से भी नीचे आपका ब्रेक इवन चला गया, जबकि मार्केट चौबीस हज़ार पाँच सौ पे है। और ये एडजस्टमेंट आपको कब करना है, जब मार्केट नीचे गिरेगा उस टाइम पे करना है। एक परसेंट या उससे ज़्यादा मार्केट गिरता है तब आप ये एडजस्टमेंट कर सकते हो।
लेकिन इसमें एक कैच है, वो आप समझिए। ये आई बिलीव कि अगर आप ऑप्शंस को ट्रेड करते हो, आपको काफ़ी टाइम हो गया है, तो आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि ये जो ऑप्शन मैंने सेल किया इसमें एक सौ नब्बे रुपये मुझे मिले हैं, ठीक है। लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि एडजस्टमेंट मुझे कब करना है, जब मार्केट एक डेढ़ परसेंट नीचे गिर जाएगा, दो सौ ढाई सौ पॉइंट नीचे गिरेगा, उस टाइम पे ये एडजस्टमेंट करना है। तो देखिए उस टाइम जब आप एडजस्ट करोगे तो ये जो प्रीमियम है ये आपको वन नाइन्टी रुपीज़ का नहीं मिलेगा, उससे कम का होगा। क्यों? क्योंकि मार्केट नीचे गिर चुका है, उसके बाद ये एडजस्टमेंट मैं कर रहा हूँ। That means ये जो प्रीमियम है ये इससे कम होगा, ये भी डिके होगा थोड़ा, तो इतना प्रीमियम आपको नहीं मिलेगा। लेकिन स्टिल मैंने पच्चीस तीन सौ यहाँ पे सेल किया है, आप इसको तीस डेल्टा डेल्टा तक जा सकते हो। तो अगर आप पच्चीस दो सौ सेल करते हो, पच्चीस एक सौ सेल करते हो, तो इस तरह का प्रीमियम आपको मिलेगा। हम काफ़ी दूर जाके सेल कर रहे हैं, लेकिन आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि आप तीस डेल्टा से ज़्यादा और क्लोज में ना आए। पच्चीस से तीस डेल्टा है वो एक सही रेंज है, डेल्टा वाइज अगर मैं आपको बताऊं तो उसमें आप एक सफिशिएंट रेंज में आप रहोगे। अब आपके दिमाग में एक और सवाल आ रहा है, उसका जवाब भी मैं दे देता हूं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यार मैंने थंबनेल में भी बोला है और वैसे भी वीडियो में बोला है कि ये एक रिस्क फ्री ट्रेड होगा, लेकिन यहाँ पे देखिए आगे मेरा लॉस है वो अनडिफाइंड है। क्यों? क्योंकि एक ऑप्शन मैंने बाई किया था, उसके बाद मैंने एक वीकली सेल कर दिया, तो चलो इसको तो ये हैज कर रहा है, लेकिन ये जो नया ऑप्शन मैंने सेल किया है ये तो बिल्कुल अनडिफाइंड लॉस मुझे दे रहा है, जो कि चार्ट में भी आपको दिख रहा है। तो ये रिस्क फ्री ट्रेड किस तरह से हुआ? तो देखिए यही कैच है, यही चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ। यहाँ पे <coughs> सॉरी, यहाँ पे आपको करना क्या है, ये ये जो ट्रेड मैं लूँगा, ये जो मैंने एडजस्टमेंट किया है, ये कब किया है, जब मार्केट नीचे जाएगा। तो पहली बात तो मार्केट पच्चीस पाँच सौ पे नहीं होगा, जब यहाँ से दो सौ ढाई सौ पॉइंट नीचे होगा तब इस ऑप्शन को मैं सेल करूँगा। दूसरी बात, यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन मैंने सेल कर रखा है वीकली वाला, ये ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई का है, ठीक है। तो अब आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और कल मार्केट ओपन होगा, दैट मीन्स मार्केट जब ओपन होगा तब 22 जुलाई को मार्केट ओपन होगा मंडे को, और 25 जुलाई का मेरा ट्रेड है और एक दिन पहले मैं निकलूंगा, दैट मीन्स 24 जुलाई को मैं निकलूंगा। तो 22, 23, 24 सिर्फ दो दिन के लिए, दो तीन दिन के लिए मुझे इस ट्रेड में रहना है और मार्केट नीचे गिर रहा है उसके बाद ये एडजस्ट कर रहा हूँ। और उसमें भी अच्छी बात यह है कि जो ऑप्शन मैंने सेल किया है ये ऐसा नहीं है कि मार्केट के जस्ट पास में है, मार्केट चौबीस पाँच सौ पे ट्रेड कर रहा है और यहाँ पर जो ऑप्शन मैंने सेल किया है वो पच्चीस तीन सौ का है, तीन सौ का है। तो मार्केट जब मेरे अगेंस्ट चला गया उसके बाद ये एडजस्टमेंट मैंने किया है, तो मार्केट अगर वापस ऊपर आता है तो इसमें जो आपका लॉस जो दिखाई दे रहा है उस उससे आप मत डरिए, ये जो आपका ओरिजिनल ट्रेड है इसमें आपको प्रॉफिट होगा, पहली बात। दूसरी बात, दो दिन बाद ये जो ट्रेड है ये आपका खत्म हो जाएगा, इसमें से आप निकल जाओगे, ठीक है। तो इसमें से आप एग्जिट हो चुके होंगे। अगर मार्केट नीचे रहता है तो आपको इसमें प्रॉफिट होगा और अगर मार्केट ऊपर आता है तो एनीवे आप 24 जुलाई को और इस ट्रेड में से वैसे एग्जिट हो जाओगे। और एक बार जैसे ही आप इसमें से एग्जिट होते हो 24 जुलाई को, आपका ये जो ऑप्शन जो आपने सेल कर रखा, जो आपको अनडिफाइंड लॉस दे रहा है, वो उसको ये परफेक्टली हैज करेगा जो चौबीस पाँच सौ का कॉल ऑप्शन आपने बाई किया है। थोड़ा सा आपको ट्रिकी लग रहा होगा, लेकिन वीडियो को एक बार रिपीट करके देख लीजिएगा, आपको समझ आ जाएगा। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। यहाँ पर मैं यही बता रहा हूँ कि ये जो ऑप्शन आपको अनडिफाइंड लॉस दे रहा है, इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो ऑप्शन मैंने ये वाला सेल कर रखा है, ये दो दिन बाद इसमें से मैं एग्जिट हो जाऊँगा, ठीक है। तो या तो अगर मार्केट नीचे जाता है तो इसमें ये जीरो पे वर्थलेस एक्सपायर होगा, मुझे प्रॉफिट होगा। अगर मार्केट चौबीस पाँच सौ पे भी आ जाता है या उससे भी ऊपर आता है तो भी इसमें मुझे प्रॉफिट ही होगा। और 24 जुलाई को जैसे मैं इसमें से एग्जिट होता हूँ, ये जो ऑप्शन मैंने सेल कर रखा है, इसकी हैजिंग ये ऑप्शन करेगा जो मैंने बाई कर रखा है ऑलरेडी, ठीक है। तो इस वजह से ये जो आपका लॉस यहाँ पे दिख रहा है, ये लॉस आपको होगा नहीं। असल में आपका 24 जुलाई को पे ऑफ चार्ट कैसा दिखेगा मैं आपको बता देता हूँ। इसको मैं आपको हटा के दिखाता हूँ। ये आपका पे ऑफ चार्ट होगा 24 जुलाई को कि मार्केट अगर ऊपर जाता है तो आपको प्रॉफिट ही होगा, लॉस वहाँ पे नहीं होगा। इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। ये मैंने आपको समझाने के लिए बताया है। उस ट्रेड को मैंने यहाँ पे डिलीट कर दिया है जो अपना वीकली वाला ट्रेड था। तो इस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो कि एक calendar spread को आप ट्रेड कीजिए, उसमें अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। जो वीकली ऑप्शन है उसको आप ऊपर शिफ्ट करते जाइए, आपकी रेंज है वो एक्सटेंड हो जाएगी, ठीक है। ऊपर का हो गया, ऊपर के लिए वैसे भी आपको नहीं डरना है। अगर मार्केट नीचे आता है तो दो एडजस्टमेंट मैंने आपको बताया है। पहला एडजस्टमेंट ये है कि मार्केट में एक बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाता है मान लीजिए, तो वहाँ पे आप अपने को जो calendar spread है उसको एक डबल कैलेंडर में कन्वर्ट कर दीजिए, ये आपका पहला एडजस्टमेंट हो गया। दूसरा एडजस्टमेंट अगर आप करना चाहते हो तो वो ये है कि आप एक आउट द मनी का कॉल ऑप्शन सेल कर दीजिए, लेकिन मंथली एक्सपायरी का वो आप सेल कीजिए। जब आप वो सेल करोगे, अब आपके दिमाग में आएगा कि ये मैं नेकेड सेल कर रहा हूँ, तो उससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। वो आप बाहर का सेल कर रहे हो, और सेल कब कर रहे हो? जब मार्केट गिर गया है, जो आपका ओरिजिनल ट्रेड है उससे उसकी प्रॉफिटेबल रेंज से बाहर मार्केट नीचे गया है, तब आपने ये ऑप्शन सेल किया है। तो इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि दो दिन बाद जो ऑप्शन आपने सेल कर रखा था वो वैसे भी एक्सपायर हो जाएगा, उसमें से आप एग्जिट हो जाओगे। तो अगर मार्केट नीचे रहता है तो उसमें आपको प्रॉफिट होगा, और अगर मार्केट वापस ऊपर आ जाता है तो भी आपकी प्रॉफिटेबल रेंज में ही आएगा मार्केट, क्योंकि जहां आपको प्रॉफिट हो रहा है उससे होके मार्केट ऊपर जाएगा। और दो दिन का ही मार्केट के पास टाइम है, तो मार्केट जब ऊपर आता है तो वहाँ पर दो दिन बाद आप एग्जिट हो जाओगे, जो आपका वीकली ऑप्शन आपने सेल कर रखा है। उसके बाद जो ऑप्शन आपने बाय कर रखा मंथली का, वो आपको हेज, आपका ये जो ऑप्शन है जो आपने सेल किया आउट द मनी का, उसको हेज करेगा। तो बेसिकली क्या होगा, दो दिन के बाद आपका जो calendar spread है ये कन्वर्ट हो जाएगा एक बुल कॉल स्प्रेड में।
तो इस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो। ये calendar spread की एडजस्टमेंट है जो आप आ, मास्टर कर सकते हो, जो आप प्रैक्टिस कर सकते हो। मैं ये तो नहीं बोलूँगा आप रियल मनी के साथ ट्रेड कीजिए, लेकिन आप पेपर ट्रेड ज़रूर कीजिए। जो एडजस्टमेंट मैंने आपको बताया उन अगर होता है तो आप उनको रियल मार्केट में देखिए कि अगर मार्केट आपके अगेंस्ट जाता है तो ये जो एडजस्टमेंट मैं आपको बता रहा हूँ इनको आप अप्लाई करके देखिए और आपको रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. Video थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो रहा है तो चलिए यहीं पे ख़त्म करते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.